EditDistance. इस प्रॉब्लम में हमें दो स्ट्रिंग दिए हुए हैं, हमें स्ट्रिंग वन को स्ट्रिंग टू में कन्वर्ट करना है मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस में। हमारे ऑपरेशंस क्या है, हम थ्री टाइप के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। आइदर हम स्ट्रिंग वन में कोई करेक्टर को इंसर्ट कर सकते हैं, कोई करेक्टर को डिलीट कर सकते हैं, या फिर किसी करेक्टर को रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे अगर हम एग्जांपल लें, अगर हमें एक स्ट्रिंग दिया है हॉर्स और दूसरा स्ट्रिंग दिया है आर ओ एस रोस, हमें इस हॉर्स को रोस में कन्वर्ट करना है मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस में। तो हम क्या कर सकते हैं, हमें एच दिया है यहाँ पर, हमें चाहिए आर, हम इस एच को यहाँ पर आर से रिप्लेस कर दें, हम एक रिप्लेस ऑपरेशन कर दें। हमारे ऑपरेशन हो गए वन। अब हमारा आर ओ ये दोनों सेम हो गए। अब यहाँ से हम इस आर को डिलीट कर दें, फिर हमारा एस और एस सेम हो गया, इस ई को डिलीट कर दें। हमने एक रिप्लेस ऑपरेशन किया और दो डिलीट ऑपरेशन किए, इससे हमारा क्या हुआ, तीन ऑपरेशन में हमारा वर्ड वन वर्ड टू बन गया। और ये मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस है जिसमें हम ये अचीव कर सकते हैं। तो हमें यही रिटर्न करना है। नाउ अगर हम इन तीनों ऑपरेशन इंसर्ट, डिलीट और रिप्लेस इनको वन बाय वन देखें, मान लो हमें वर्ड वन दिया होता हॉर्स और वर्ड टू दिया होता H O R A S C. इसमें हमें क्या करना होता, अगर हमें वर्ड वन को वर्ड टू के इक्वल बनाना है तो हमें आर के बाद ये यहाँ पर इंसर्ट करना होता, हमें एक इंसर्ट ऑपरेशन लगता और हमारे दोनों वर्ड सेम हो जाते। सिमिलरली अगर हमें वर्ड वन ऐसा दिया होता H O R A S C और वर्ड टू दिया था हॉर्स, हमें वर्ड वन को वर्ड टू में कन्वर्ट करना, इसलिए हमें क्या करना पड़ता, इसके इस इंडेक्स पर जो है ये इसको हमें डिलीट करना पड़ता, हमें एक डिलीट ऑपरेशन लगता। और अगर हमें वर्ड्स इस तरह से दिए होते, वर्ड वन दिया था एच ओ के एस सी और वर्ड टू दिया था एच ओ आर एस सी, इसमें हम क्या कर सकते थे, हम इस के को आर से रिप्लेस कर सकते थे, इस के की जगह आर से रिप्लेस कर सकते थे। हमारा एक रिप्लेस ऑपरेशन लगता और हमारा वर्ड वन वर्ड टू में कन्वर्ट हो जाता। तो डिपेंडिंग ऑन हमें किस टाइप से स्ट्रिंग दिए हुए हैं, हो सकता है हमें इंसर्ट ऑपरेशन करना पड़े, डिलीट करना पड़े, रिप्लेस करना पड़े या इनका कुछ मिक्सचर करना पड़े। तो हमें नहीं पता कि हमें कौन सा ऑपरेशन करने से मिनिमम ऑपरेशन लगेंगे। इस टाइप की प्रॉब्लम में हम क्या करते हैं, सारी की सारी पॉसिबिलिटीज ट्राई करते हैं। हर एक इंडेक्स पर इंसर्ट, डिलीट और रिप्लेस ये तीनों ऑपरेशन ट्राई करेंगे, जिससे भी हमारा मिनिमम आंसर आएगा वो हम रिटर्न कर देंगे। जैसे मान लो हमें वर्ड वन दिया था H O R S C horse और वर्ड टू दिया था आर ओ एस रोस, हमें वर्ड वन को वर्ड टू में कन्वर्ट करना है, तो हम सारे के सारे ऑपरेशन ट्राई करेंगे। हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंसर्ट ऑपरेशन ट्राई करेंगे। इंसर्ट ऑपरेशन में हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पर आर चाहिए, हमारा अभी यहाँ पर एच है और हमें आर चाहिए, हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर आर इंसर्ट कर देंगे। बेसिकली हमारे वर्ड वन को क्या बना देंगे, R H O R S C, हम ये बना देंगे। इससे हमारा क्या होगा, हमारा ये आर और ये आर सेम हो गया। अब हमारे पास स्ट्रिंग क्या बच गया, H O R S C, ये बच गया। और हमें बनाना क्या है इससे, ओ एस इतना बनाना है। हमारा ये फर्स्ट are बन गया किससे, हमारे एक इंसर्ट ऑपरेशन से। और हमारा स्ट्रिंग अभी क्या बच गया, वर्ड वन। मान लेते हैं अभी हमारा आई एथ इंडेक्स यहाँ पर था, एच पर पॉइंट कर रहा था, हमारा स्ट्रिंग हॉर्स बच गया, यानी कि हमारा आई अभी यहीं पर रहा। और हमारा वर्ड टू मान लेते हैं ये जे से हम ट्रैक कर रहे थे, अब जे हमारा प्लस वन, जे एक आगे बढ़ गया, हमारा स्ट्रिंग इतना बच गया। अगर हम इंसर्ट ऑपरेशन करते हैं तो हमारा क्या होगा, हमारा एक करेक्टर मैच हो जाएगा, हमारा वर्ड वन में आई एथ इंडेक्स सेम पर रहेगा और जे एथ इंडेक्स एक से आगे बढ़ जाएगा। फिर अगेन हम इस पोजीशन से अपने तीन ऑपरेशन इंसर्ट, डिलीट और रिप्लेस ट्राई करेंगे। नाउ हमने अभी यहाँ पर इंसर्ट ऑपरेशन ट्राई किया है, हम डिलीट भी ट्राई कर सकते थे। अगर हम डिलीट ट्राई करते तो हम क्या करते, हम इस एच को डिलीट कर देते। बेसिकली अगर आई हमारा यहाँ पर था, अब हम आई को आगे ले जाते, हमने इस एच को डिलीट कर दिया तो हमारा स्ट्रिंग कितना बचा, ओ आर एस सी इतना बचा। और अभी तो हमारी कोई मैचिंग ही नहीं हुई, तो हमारा वर्ड टू कितना बचा, आर ओ एस इतना बचा। जे हमारा जहाँ पर था वहीं पर रहा। बेसिकली हम I plus one first string में तो एक आगे बढ़ गए, दूसरे स्ट्रिंग में हम सेम जे पर रहे। तो डिलीट के केस में हमें क्या करना है, हमें हमारे स्ट्रिंग वन में एक आगे बढ़ जाना है, स्ट्रिंग टू में सेम पोजीशन पर रहना है। डिलीट के अलावा हम क्या ट्राई कर सकते थे, रिप्लेस ऑपरेशन। रिप्लेस ऑपरेशन में हम क्या करते, हम इस एच को आर से रिप्लेस कर देते, हमारा एक ऑपरेशन लगता और हम एच की जगह आर कर देते। अब हमारा ये आर और आर मैच हो जाता। अब हमारा स्ट्रिंग क्या बचता, ओ आर एस इतना बचता, और यहाँ पर क्या बचता, ओ एस इतना बचता। तो हमारा आई यहाँ पर था, आई एक आगे चला गया, आई प्लस वन पर चला गया। ये हमारा यहाँ पर था, ये हमारा जे प्लस वन यहाँ पर चला गया। तो जब हम रिप्लेस ऑपरेशन करेंगे तो हमारा क्या होगा, आई और जे दोनों ही एक एक आगे बढ़ जाएंगे। हमारा आई भी आगे बढ़ जाएगा, जे भी आगे बढ़ जाएगा। और हमें केवल मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस निकालने हैं। तो हमें एक्चुअल में ये इंसर्ट, डिलीट या रिप्लेस ऑपरेशन नहीं करने। हम ये मान लेंगे कि अगर हम इंसर्ट ऑपरेशन कर रहे हैं तो हमारा इफेक्ट क्या पड़ेगा, हमारा एक ऑपरेशन लगेगा और हमारा आई वहीं पर रहेगा, जे एक से आगे चला जाएगा। और रिमेनिंग स्ट्रिंग के लिए हम recursively number of operation find out करने की कोशिश करेंगे। सिमिलरली डिलीट के केस में क्या होगा, वन हमारा ऑपरेशन लगेगा और हम हमारे फंक्शन में आगे बढ़ जाएंगे, आई में एक आगे, जे वहीं पर रहेगा। सिमिलरली रिप्लेस में क्या होगा, हमारा एक ऑपरेशन लगेगा और हम हमारे फंक्शन में आगे बढ़ेंगे। कैसे, आई में भी एक आगे और जे में भी एक आगे। इस तरह से हम एक्चुअल में ऑपरेशन ना करके केवल हमारे इंडेक्स को मूव करेंगे और हमारे ऑपरेशन को काउंट करते चलेंगे।
नाउ इन तीनों के अलावा हमारा एक और केस बनेगा। क्या केस बनेगा? जैसे मान लो अगर हमें स्ट्रिंग इस तरह से दी होती H O R S C और दूसरा वर्ड दिया होता एच ओ एस। इसमें अगर हम देखें हमारा एच ओ एच सेम ही है, तो अगर हमें केवल ओ आर एस सी और ओ एस इतनी स्ट्रिंग भी दी होते तो भी हमारा आंसर सेम ही आता। अगर हमारे ये दोनों मैच कर रहे हैं उस टाइम पर हमें इंसर्ट, डिलीट या रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है, हमें कोई भी ऑपरेशन इस इंडेक्स पर करने की जरूरत नहीं है। हम सीधा सीधा अपनी प्रॉब्लम में आगे बढ़ सकते हैं। हम आई प्लस वन पर चले जाएं और यहाँ पर जे प्लस वन पर चले जाएं और हमारा कोई भी ऑपरेशन नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि ये करेक्टर तो ऑलरेडी सेम थे। अगर हम यहाँ पर इंसर्ट, डिलीट या रिप्लेस करने की कोशिश करेंगे तो हमारे ऑपरेशन बढ़ेंगे और हमें क्या चाहिए? मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन। तो सिंपली हम इसमें आगे बढ़ जाएंगे, हमारे इंडेक्सेस को आगे लेकर चले जाएंगे और हमारा कोई भी ऑपरेशन नहीं लगेगा। अगर हमारे लेटर्स मैच कर रहे हैं स्ट्रिंग वन के आईथ इंडेक्स पर और स्ट्रिंग टू के जेथ इंडेक्स पर, तो हम जीरो ऑपरेशन लगेंगे, दोनों में आगे बढ़ जाएंगे, वन वन आगे बढ़ जाएंगे। ये तो हुआ जो हमें पॉसिबिलिटीज ट्राई करनी है। अब जब हम रिकर्सिव फंक्शन लिखेंगे तो हमारा बेस केस होगा। बेस केस हमारा क्या होगा? जब भी हमारा कोई भी इनमें से स्ट्रिंग फिनिश हो जाएगा, हम आउट ऑफ बाउंड्री चले जाएंगे। उस केस में हमें रिटर्न क्या करना है? जैसे मान लो अगर हमारा वर्ड वन क्या होता H O R, word two H O R S C, इसमें हमारा एच एच मैच कर गया, ओ मैच कर गया, आर आर मैच कर गया, हमारा आई आ गया यहाँ पर, जे अभी है यहाँ पर। इस केस में हम क्या ऑपरेशन कर सकते हैं? हम केवल इंसर्ट ऑपरेशन कर सकते हैं। हम यहाँ पर एस को इंसर्ट कर दें, फिर यहाँ पर ई को इंसर्ट कर दें, हमें टोटल टू ऑपरेशन लगेंगे इसको इसके इक्वल बनाने में। अगर हमारा वर्ड वन ये हमारा रन आउट कर जाए, ये फिनिश हो जाए और अभी भी हमें कुछ करेक्टर बनाने बचे हों, जितने करेक्टर बचे होंगे उतने हमें ऑपरेशन लगेंगे। और हमारे कितने करेक्टर बचे होंगे, जहाँ पर भी हमारा जेथ इंडेक्स होगा, जैसे अभी मान लो हमारा जेथ इंडेक्स कहाँ पर है, जीरो वन टू थ्री यहाँ पर है। हमें टोटल कितना चाहिए, टू ऑपरेशन चाहिए। हमारे कितना लगेगा, जितना हमारे स्ट्रिंग का साइज है माइनस जहाँ पर हमारा जेथ इंडेक्स है, फाइव माइनस थ्री टू, तो जितना भी हमारे वर्ड टू का साइज है माइनस अभी जहाँ पर हमारा जेथ इंडेक्स है, उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अभी हमें कितने करेक्टर और इंसर्ट करने हैं उतने हमें ऑपरेशन लगेंगे। सिमिलरली अगर हमें रिवर्स दिया होता, वर्ड वन होता हॉर्स और वर्ड टू होता एच ओ आर, इसमें क्या होता, एच सेम है, ओ सेम है, आर सेम है, यहाँ पर हमारा जे रन आउट कर जाता, जे फिनिश हो जाता। इस केस में हमें क्या ऑपरेशन करने पड़ेंगे, हमें एस और ई इनको डिलीट करना पड़ेगा। जो भी हमारे वर्ड वन में करेक्टर्स बच जाएंगे उन्हें हमें डिलीट करना पड़ेगा। और ये हमें कैसे मिलेंगे, हम वर्ड वन को आई से ट्रैक कर रहे थे, अगेन जो हमारे वर्ड वन का साइज होगा, जैसे यहाँ पर फाइव है तो हमारे वर्ड वन का साइज होगा माइनस में जहाँ पर हमारा आईथ इंडेक्स होगा, उसको सब्ट्रैक्ट करके हमें कितने ऑपरेशन और लगेंगे वो हमें मिल जाएगा, इतने हमें डिलीट ऑपरेशन और करने पड़ेंगे। तो ये हमारे बेस केस हो जाएंगे। अब हम सिंपली हमारा Recursion लिख सकते हैं। ये हमारा बेस केस हो गया। इसके अलावा हमें चार पॉसिबिलिटीज ट्राई करनी है कि अगर करेक्टर मैच हो रहे हैं तो, तो कुछ नहीं करना, आगे बढ़ जाओ, अदरवाइज इंसर्ट, डिलीट और रिप्लेस तीनों ऑपरेशंस को ट्राई करो। हमारा रिकर्सिव फंक्शन किस तरह से रहेगा? सबसे पहले हमारा बेस केस रहेगा। हम हमारे वर्ड वन और वर्ड टू को ट्रैक करने के लिए क्या करेंगे, दो पॉइंटर लेके चलेंगे। आई हमारा वर्ड वन को ट्रैक करने के लिए, जे हमारा वर्ड टू को ट्रैक करने के लिए कि अभी हम इन स्ट्रिंग में किस इंडेक्स पर हैं। हमारे बेस केस क्या थे, अगर हमारा फर्स्ट स्ट्रिंग फिनिश हो जाए तो उस केस में हमें क्या है, जितने वर्ड टू में हमारे करेक्टर्स बचे होंगे उतने हमें इंसर्ट ऑपरेशन करने पड़ेंगे। वो हमें कैसे मिलेगा, जो भी हमारे वर्ड टू का साइज है माइनस अभी जहाँ पर हम वर्ड टू के इंडेक्स पर है, वो किससे मिलेगा, जे से। तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके इतने ऑपरेशन हमें करने पड़ेंगे, इतने इंसर्ट ऑपरेशन करने पड़ेंगे। सिमिलरली अगर हमारा वर्ड टू रन आउट कर जाए, वर्ड टू फिनिश हो जाए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, वर्ड वन में जितने लेटर्स बच गए उन्हें हमें डिलीट करना पड़ेगा। वो कैसे पता चलेगा, इतना हमारा वर्ड वन का साइज होगा माइनस अभी हम वर्ड वन में जिस इंडेक्स पर होंगे, इससे हमारे पास नंबर ऑफ डिलीट ऑपरेशन आ जाएंगे जो हमें करने पड़ेंगे। तो ये हो गए हमारे बेस केसेस। अगर हमारा बेस केस नहीं है, अभी हमारा कोई भी स्ट्रिंग एग्जॉस्ट नहीं हुआ है, उस केस में हमें क्या करना है, हमारी चार पॉसिबिलिटीज, अगर मैच कर रहे हैं एक एक आगे बढ़ जाओ, अदरवाइज इंसर्ट, डिलीट और रिप्लेस इन तीनों ऑपरेशन को ट्राई करो। अगर हमारे वर्ड वन के आईथ इंडेक्स और वर्ड टू के जेथ इंडेक्स ये करेक्टर्स मैच हो रहे हैं, तब तो हमें ऑपरेशन कितना लगेगा, जीरो ऑपरेशन लगेगा और हमें दोनों में एक एक आगे बढ़ जाना है। अगर ऐसा नहीं है, ये मैच नहीं कर रहे, हमें तीन ऑपरेशन रिप्लेस, डिलीट और इंसर्ट ये तीनों ट्राई करने पड़ेंगे। रिप्लेस के केस में हमारा क्या होगा, एक ऑपरेशन लगेगा और हमारा करेक्टर मैच हो जाएगा, यानी कि हम दोनों में एक एक आगे बढ़ जाएंगे, I plus one J plus one. Delete में हमारा क्या हो रहा था, हमारा केवल आई आगे बढ़ रहा था, जे वहीं पर रह रहा था और एक ऑपरेशन हमें लग रहा था। सिमिलरली इंसर्ट में क्या हुआ, एक ऑपरेशन लगेगा और आपका आई तो वहीं पर रहेगा और जे एक आगे बढ़ जाएगा। ये सारे ऑपरेशन हमने अभी देखे थे। लास्ट में हमें क्या करना है, इन तीनों का मिनिमम लेना है कि हमें रिप्लेस से बेटर मिल रहा है, डिलीट से बेटर या फिर इंसर्ट से बेटर, जिससे भी हमें बेटर मिल रहा होगा वो आंसर हम रिटर्न कर देंगे। तो हम इन तीनों का मिनिमम ले लेंगे। इस तरह से हमारा सिंपल सा रिकर्सिव फंक्शन रहेगा। हम रिकर्सिव फंक्शन को कॉल कहाँ से करेंगे, ऑब्वियसली जीरो कॉमा जीरो, हम स्टार्टिंग में फर्स्ट स्ट्रिंग के जीरो इंडेक्स, सेकंड स्ट्रिंग के जीरो इंडेक्स से इस फंक्शन को कॉल करेंगे। तो हमारी रिकर्सिव कॉल कैसे रहेगी, फर्स्ट स्ट्रिंग का जीरो इंडेक्स, सेकंड स्ट्रिंग का जीरो इंडेक्स, हमारा वर्ड वन, वर्ड टू, ये सब हमारे रिकर्सिव फंक्शन में पास कर देंगे। इसकी हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या रहेगी, हम हर एक इंडेक्स पर हमारी तीनों पॉसिबिलिटीज़ को ट्राई कर रहे हैं। हम जीरो से ट्राई करेंगे, फिर फर्स्ट इंडेक्स पर तीनों को ट्राई करेंगे, फिर सेकंड इंडेक्स पर ट्राई करेंगे। तो हर एक इंडेक्स पर हम तीन ब्रांचेज ले रहे हैं। और टोटल हमारी कहाँ तक जाएगी? हमारे फर्स्ट स्ट्रिंग का साइज प्लस सेकंड स्ट्रिंग का साइज, हम उनको m और n मान लेते हैं। तो three raise to power m plus n इतनी हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रहेगी। हम एक इंडेक्स से थ्री ब्रांचेज लेंगे। हमारे फर्स्ट एरे का साइज m है, सेकंड एरे का साइज n है, तो हमारे लेवल्स कहाँ तक जा सकते हैं? M plus N तक। तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कहाँ तक जा सकती है? Three raise to power m plus n. जिसको अगर हम सिंपली कहें तो हम कह सकते हैं कि एक्सपोनेंशियल रहेगी। हम इसको बेटर कैसे करें? क्योंकि हमारी एक्सपोनेंशियल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, ये तो टाइम आउट मार जाएगी। हम इसको बेटर कैसे करें? जो भी हमारी Recursion की प्रॉब्लम होती है उसमें हम बेटर कैसे करते हैं? अगर हमारी सब प्रॉब्लम्स रिपीट हो रही हो तो हम उस पर डीपी यानी कि मेमोराइजेशन लगा देते हैं, हम स्टेट्स को मेमोराइज कर लेते हैं। अगर आप इसका Recursion ट्री बनाओगे तो आप देखोगे कि आपकी सब प्रॉब्लम्स रिपीट हो रही है। यहाँ पर मैं Recursion ट्री नहीं बना रहा हूँ, ये आपके लिए मैं प्रैक्टिस के लिए छोड़ रहा हूँ, क्योंकि हमने इस टाइप की बहुत सी प्रॉब्लम की है जहाँ पर हमारा एक बार एक आगे बढ़ रहा हो, एक बार दूसरा आगे बढ़ रहा हो, वहाँ पर हमारी सब प्रॉब्लम्स रिपीट होती ही होती हैं। नाउ अगर हमारी सब प्रॉब्लम्स रिपीट हो रही हैं तो हम क्या करेंगे? डीपी लगाएंगे, बेसिकली मेमोराइजेशन लगाएंगे। वो हम कैसे लगाते हैं? हम देखते हैं कि हमारे चेंजिंग वेरिएबल्स क्या क्या हैं। अगर हम हमारे रिकर्सिव फंक्शन में देखें तो हमारे चेंजिंग वेरिएबल क्या है? आई और जे। आई हमारा क्या है? स्ट्रिंग वन को ट्रैक कर रहा है, तो यानी कि ये जीरो से लेकर एम तक जाएगा। और हमारा जे क्या है? सेकंड स्ट्रिंग को ट्रैक कर रहा है, यानी कि जीरो से लेकर एन तक जाएगा। तो हमें एम क्रॉस एन इतने साइज का एक डीपी वेक्टर लेना पड़ेगा और उसमें अपनी स्टेट्स को मेमोराइज करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, हम एक वर्ड वन डॉट साइज यानी कि एम इंटू एन इस साइज का एक डीपी वेक्टर ले लेंगे और उसको माइनस वन से इनिशियलाइज कर देंगे। माइनस वन ये इंडिकेट करेगा अभी हमने इस स्टेट की वैल्यू कैलकुलेट नहीं की है, जब इसका रिजल्ट हम कैलकुलेट कर लेंगे तो यहाँ पर माइनस वन की जगह वो वैल्यू अपडेट हो जाएगी और हम उसका यूज़ कर लेंगे और ये डीपी एरे हम हमारे रिकर्सिव फंक्शन में पास कर देंगे। फिर रिकर्सिव फंक्शन में हमारा क्या होगा, हमारे बेस केस तो एज it is रहेंगे। बेस केस के बाद हम चेक कर लेंगे क्या इस स्टेट की वैल्यू हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। अगर कर चुके हैं तो यहीं से रिजल्ट को रिटर्न कर दो, और अगर नहीं किया तो अपनी सारी की सारी पॉसिबिलिटीज़ को ट्राई करो। और जब हम सारी पॉसिबिलिटीज ट्राई करेंगे उनका रिजल्ट रिटर्न करने से पहले अपने डीपी वेक्टर में स्टोर कर लेंगे ताकि हम उसको बाद में रीयूज कर सकें। इससे हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी, हमारी कितनी स्टेट्स होंगी, एम क्रॉस एन कितनी स्टेट्स होंगी, और हर एक स्टेट को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली यहाँ पर एक और यहाँ पर तीन कॉन्स्टेंट ऑपरेशंस कर रहे हैं।
अब हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसमें आ जाएगी, एम क्रॉस एन, जितनी हमारी नंबर ऑफ स्टेट्स होंगी। और हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या रहेगी, एक तो हमारे डीपी वेक्टर के लिए एम क्रॉस एन, इस साइज का हमने डीपी वेक्टर लिया, प्लस हमारे number of levels M plus N कितने हो सकते हैं, यहाँ तक हमारा Recursion जा सकता है। तो Recursion के लिए हमें एम प्लस एन इतनी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी। ओवरऑल हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या डोमिनेट करेगी, एम इंटू एन। तो हम कह सकते हैं कि हमारी ओवरऑल स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है O of M into N. Now अगर हम चाहें इसको हम आइटरेटिव कोड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। उससे हमारा क्या होगा, जो हमारा Recursion के लिए एक्स्ट्रा स्पेस लग रहा था ये एलिमिनेट हो जाएगा। तो अभी हम देखेंगे कि हम रिकर्सिव कोड को आइटरेटिव कोड में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं। उसके लिए हमारे सिंपल से रूल होते हैं। सबसे पहले हमें बेस केस को हैंडल करना है। हमारा बेस केस क्या था, हमारा बेस केस था कि जब भी हमारा एरे एग्जॉस्ट हो जाए, यानी कि जब भी आई हमारा एम के इक्वल हो जाए या उससे बड़ा हो जाए, जे हमारा एन के इक्वल या उससे बड़ा हो जाए, तो उस केस में हमें वैल्यू को डायरेक्ट कुछ रिटर्न करना था। अगर हमारा स्ट्रिंग वन एग्जॉस्ट हो रहा है तो स्ट्रिंग टू का साइज माइनस जे, और अगर स्ट्रिंग टू एग्जॉस्ट हो रहा है तो स्ट्रिंग वन का साइज माइनस आई, ये हमें रिटर्न करना था। इसके लिए हम क्या करेंगे, अभी हमने हमारे वेक्टर का साइज क्या लिया था, एम क्रॉस एन ये लिया था, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें हम एम इस इंडेक्स को भी एक्सेस करेंगे, तो आइटरेटिव कोड में हम क्या कर लेंगे, M plus one cross N plus one इस साइज का हमारा डीपी वेक्टर ले लेंगे। अब हमारा मान लेते हैं M plus one cross N plus one इस साइज का डीपी वेक्टर बन गया। इसमें हमें बेस केस को हैंडल करना पड़ेगा। बेस केस क्या था, हमारी लास्ट रो और लास्ट कॉलम, ये हमारा बेस केस रहेगा। तो हम क्या करेंगे, एक बार हमारे रो के लिए लूप चलाएंगे, यानी कि जब भी आई हमारा आउटसाइड बाउंड्री जा रहा था, हम इस पूरे कॉलम में क्या फिल कर देंगे, ये वाला फॉर्मूला स्ट्रिंग टू का साइज माइनस में जे, जहां पर भी ये इंडेक्स होगा उसको माइनस करके ये हम फिल कर देंगे। सिमिलरली इस रो में क्या फिल कर देंगे, हमारा ये वाला फॉर्मूला। हमारे रिकर्सिव कोड से ही हम हमारे बेस केस को हैंडल करेंगे हमारे आइटरेटिव कोड में। उसके बाद हमें क्या करना होता है, अगर हम Recursion में जीरो टू एन गए हैं तो हमें आइटरेटिव में एन टू जीरो जाना है। अगर Recursion में एन टू जीरो गए हैं तो हमें आइटरेटिव में जीरो टू एन जाना है। बेसिकली Recursion में हमने जहाँ से शुरू किया है उसके अपोजिट साइड से हमें टेबल को फिल करना शुरू करना है। हमने जीरो कोमा जीरो यहाँ से Recursion कॉल किया था, उसमें हम क्या करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन, पहले इस सेल को फिल करेंगे, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, इस तरह से हम पूरी टेबल को नीचे से ऊपर की तरफ फिल करेंगे। और फिल कैसे करेंगे, उसके लिए अगेन हम जो हमने Recursion का कोड लिखा था वही रीयूज करेंगे। हमारा Recursion का कोड क्या था, अगर करेक्टर मैच हो रहे हैं तो ये वाला लिखो, अगर नहीं हो रहे तो ये तीन केसेस लिखो। बस इसमें अब हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर रिकर्सिव कॉल कर रहे थे, ये हमारी किससे रिप्लेस हो जाएगी, dp of I plus one J plus one, इस हमारे टू डी एरे की वैल्यू से।
सेम चीज़ यहाँ पर होगी, यहाँ पर ये डीपी से रिप्लेस हो जाएगा, यहाँ पर ये डीपी से रिप्लेस हो जाएगा, यहाँ पर हमारा ये एफ डीपी से रिप्लेस हो जाएगा। और बस हम रिटर्न करने के बजाय हमारे इस वेरिएबल में ये स्टोर करते जाएंगे। तो ये हमारा आइटरेटिव का कोड हो जाएगा, जो कि हमने रिकर्सिव के कोड से ही बनाया है। इन कंसेप्ट को फॉलो करते हुए सबसे पहले बेस केस को हैंडल करना है, उसके बाद Recursion के अपोजिट डायरेक्शन में लूप लगाना है, और जो भी हमारा Recursion का कोड था वही एज it is use करना है। बस जो हमारा रिकर्सिव फंक्शन की कॉल थी वो हमारे डीपी से रिप्लेस हो जाएगी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बेस केस को हैंडल करेंगे। उसके लिए हमने क्या किया, Recursion में हमने एम क्रॉस एन इस साइज का वेक्टर लिया था, यहाँ पर हम m plus one cross n plus one इस साइज का वेक्टर लेंगे। लास्ट रो और लास्ट कॉलम किसके लिए, हमारे बेस केस को हैंडल करने के लिए। तो पहले हमारी कंडीशन क्या थी, अगर हमारा स्ट्रिंग वन एग्जॉस्ट हो जाए तो हमारा i greater than equal to हमारे वर्ड वन डॉट साइज इसके इक्वल हो जाए। हमारे लास्ट रो में फॉर्मूला क्या आ रहा था, word two dot size minus j. Word two dot size हमने एन में लिया है, n minus j. Last column, उसके लिए हमारी कंडीशन क्या थी, j greater than equal to word two dot size इसके इक्वल जब हो जाए तो हमें क्या करना था, word one dot size minus i, यानी कि एम माइनस आई। हमने ये Recursion के कोड से ही उठाया है। बस अब हम क्या कर रहे हैं, हमारा टू डी एरे ले रहे हैं, उसमें हमारी लास्ट रो और लास्ट कॉलम को फिल किया है सेम फॉर्मूले से। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें अपोजिट डायरेक्शन में लूप लगाने हैं। हम अपोजिट डायरेक्शन जीरो टू एम जाने के बजाय एम टू जीरो जाएंगे, सिमिलरली एम टू जीरो जाएंगे। रो में नीचे से ऊपर और कॉलम में राइट टू लेफ्ट, इस तरह से हम प्रोसीड करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर पूरा का पूरा Recursion कोड कॉपी किया है, बस जो हमारा एफ था उसको डीपी से रिप्लेस कर दिया है। One plus f i plus one j plus one था, यहाँ पर dp of i plus one comma j plus one, यहाँ पर भी डीपी, यहाँ पर भी डीपी। बाकी हमारा कोड एज it is है और हमने बस रिटर्न स्टेटमेंट को हटा दिया है, हमारी वैल्यू को इसमें स्टोर करते चले गए हैं। लास्ट में हमारा आंसर हमें कहाँ से मिलेगा, हमने Recursion कहाँ से कॉल किया था, जीरो कोमा जीरो से, तो यानी कि dp of zero comma zero, इसमें हमारा आंसर स्टोर हो जाएगा। जब ये लूप हमारा पूरा हो जाएगा, लास्ट में हम dp of zero comma zero इसकी वैल्यू को रिटर्न कर देंगे। हम dp of zero comma zero ये रिटर्न कर देंगे। अगेन हमारी टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सेम ही रहेगी, एम क्रॉस एन, हमने एम और एन इस साइज के दो लूप लगाए, हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी, एम क्रॉस एन, और हमने एक डीपी वेक्टर लिया है, तो हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी क्या आएगी, एम क्रॉस एन। लेकिन इससे हमारा क्या होगा, जो हमें Recursion के लिए एक्स्ट्रा स्टैक स्पेस लग रहा था वो एलिमिनेट हो जाएगा। नाउ अगर हम हमारी कंडीशंस देखें, हम हमारी डीपी टेबल को फिल करने के लिए क्या क्या यूज कर रहे हैं, आई प्लस वन और आई, जे और जे प्लस वन। बेसिकली हम केवल नेक्स्ट रो और हमारी करंट रो इसका ही यूज कर रहे हैं। अगर मान लो हमारी टेबल इस तरह से थी, हमारी ये कुछ रोज भर चुकी थी, अगर हमें ये वाली रो भरनी थी, मान लो हम अभी ये वाला इंडेक्स भरना है, इसको भरने के लिए हम केवल आई प्लस वन यानी कि इसके इमीडिएट नेक्स्ट रो इसका यूज कर रहे हैं।
और जे या जे प्लस वन इसके इमीडिएट राइट साइड वाले पार्ट का यूज़ कर रहे हैं, हमारी करंट रो के राइट साइड वाले पार्ट का या फिर हमारी इमीडिएट नेक्स्ट रो, केवल इनका ही यूज़ कर रहे हैं। तो हम चाहें तो हमारे इस टू डी टेबल को दो रोज से रिप्लेस कर सकते हैं। इस किससे, एक हमारी ये प्रीवियस रो और एक ही हमारी करंट रो। इससे हमारा क्या होगा, जो हमारा स्पेस लग रहा है एम क्रॉस एन, इससे चेंज होके एक रो के इक्वल हो जाएगा, यानी ओ ऑफ एन। हमारा स्पेस थोड़ा सा ऑप्टिमाइज हो जाएगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक प्रीवियस रो लेनी पड़ेगी, एक करंट रो लेनी पड़ेगी। प्रीवियस क्या है, जो हमारी इमीडिएट नेक्स्ट रो है जिसका हम यूज कर रहे थे आई प्लस वन, उस रो को इंडिकेट करेगी। करंट रो जिस रो को अभी हम फिल करने की कोशिश कर रहे हैं उसको इंडिकेट करेगी। तो जहां पर भी हमारा D P of I plus one आ रहा होगा वो हमारा प्रीवियस से रिप्लेस हो जाएगा, और जहां पर भी आई आ रहा होगा ये हमारा करंट से रिप्लेस हो जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पर D P of I J की जगह हमारी करंट, डी पी ऑफ आई की जगह हमारी करंट। जहाँ पर आई होगा वहाँ पर करंट, वहाँ पर आई प्लस वन होगा वहाँ पर प्रीवियस। और लास्ट में हमें क्या करना पड़ेगा लूप के बाद, क्योंकि हमारी ये वाली रो अब फिल हो चुकी है, उसके बाद हमें इसके ऊपर वाली रो को फिल करना है। जो हमारी करंट रो होगी वो ऊपर वाली रो के लिए प्रीवियस रो बन जाएगी। हम क्या करेंगे, हमारी प्रीवियस में इस करंट को कॉपी कर देंगे ताकि हम उसके ऊपर वाली रो को फिल कर सकें। नाउ क्योंकि अब हम टू डी एरे बनाने के बजाय केवल टू रो बना रहे हैं तो हमारे बेस केस भी चेंज हो गए। अब हमें केवल लास्ट रो को फिल करना है। पहले हम क्या कर रहे थे, लास्ट रो को और लास्ट कॉलम दोनों को फिल कर रहे थे। अब हमें केवल लास्ट रो को फिल करना है। कॉलम को हम कब फिल करेंगे, जब जब हम हमारी करंट रो को फिल करने की कोशिश करेंगे सबसे पहले हमारा लास्ट कॉलम ये फिल होगा। अब हमारी कंडीशन को हम लूप के अंदर ले जाएंगे। हमारी लास्ट रो के लिए तो हमारा ये लूप रहेगा ही रहेगा, लेकिन जो अब हमारी लास्ट कॉलम फिल करने की बारी थी उसके लिए हमारी यहाँ से हटकर हमारी यहाँ पर आ जाएगी कि जब हम करंट रो को फिल करने की कोशिश कर रहे हैं पहले लास्ट कॉलम को फिल कर दो, फिर बाकी एलिमेंट्स को फिल करो। एक बार हम इसका कोड देखते हैं। कोड में अब हम क्या करेंगे, हम हमारे टू डी वेक्टर की जगह केवल एक प्रीवियस रो और एक करंट रो, केवल दो रोज लेंगे। उसके बाद हम हमारी लास्ट रो को फिल करेंगे एज इट इज जैसे हम कर रहे थे। बस हमारा D P of I J किससे रिप्लेस हो जाएगा, प्रीवियस ऑफ जे। हमारी लास्ट रो को हम किससे इंडिकेट करेंगे, प्रीवियस से। उसके बाद हमें हमारी करंट रो को भरना होगा। करंट रो को भरने के लिए हमें सबसे पहले लास्ट कॉलम को भरना होगा, उसको हम इस लूप के अंदर भरेंगे। जब हम लूप रन करेंगे तो सबसे पहले हम करंट रो के लास्ट कॉलम को भरेंगे, जो हमारा फॉर्मूला था एम माइनस आई, उसकी हेल्प से।
फिर हम remaining elements n minus one to zero इनको भरेंगे। कैसे? एज it is जो हमने Recursion लिखा था उसी से। बस हमारा क्या होगा, जहाँ पर D P of I plus one था वहाँ पर प्रीवियस से रिप्लेस हो जाएगा, और जहाँ पर डी पी ऑफ आई था वहाँ पर करंट से रिप्लेस हो जाएगा। और असाइन किसमें होगा, हमारा D P of I J लिखते तो करंट में हमारा असाइन हो जाएगा। फिर हमें क्या करना है, जब हमारा ये इनर लूप फिनिश होगा तो हमें करंट रो को प्रीवियस में कॉपी कर देना है, ताकि हम नेक्स्ट आइट्रेशन में उससे ऊपर वाली रो को फिल कर सकें। तो हम यहाँ पर प्रीवियस में करंट रो को कॉपी कर देंगे हमारी नेक्स्ट आइट्रेशन के लिए। और लास्ट में हमारा आंसर किस में आएगा, हमारा किसमें आता था, D P of zero comma zero. Last में हमारा क्या होगा, जब हम लास्ट रो ये फिल कर रहे होंगे तो ये अभी हमारी करंट रो होगी और नेक्स्ट हमारी प्रीवियस रो होगी। और यहाँ पर आकर हम क्या करेंगे, प्रीवियस में इस करंट रो को कॉपी मार देंगे और ये भी हमारी प्रीवियस हो गई। तो प्रीवियस के जीरो में हमारा आंसर आ जाएगा और इसको हम रिटर्न कर देंगे। इससे हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो क्या रहेगी, हम अगेन दो लूप ही लगा रहे हैं, एम क्रॉस एन इतनी ही रहेगी, लेकिन अब हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी किसमें रिड्यूस हो जाएगी, सिंगल वन डी एरे में, जितने हमारे नंबर ऑफ कॉलम्स होंगे, यानी कि ओ ऑफ हमारी space complexity one D array के इक्वल आ जाएगी। Thank you guys.